नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर धर्वेंद्र कुमार मेरे युट्यूब चैनल दिव्य हेमियोक्यार में आप लोग का स्वागत है दोस्तों आज आप लोग को हम हेमियोपैथि के कुछ इंपोर्टेंट टॉनिक के बारे में बताऊंगा चुब बहुत ही प्रभावसाली होते हैं और इसका उप्योग प्रतिक घरों प्रतिक परिवार में समान रूप से इसका अप्रियोग किया जाता है तो आए शुरू करते हैं इस दौस्तों यह टॉनिक को कि इसको अलपा-अलपा माल्ड के अलफायल माल्ट हरे प्रम्योंपैथि की सबसे प्रम्र रिफ Gode दोस्तों इस टॉनिक में आपको कई चीज मिला हुआ है कई मेडिसीन इसमें मिला हुआ है जिसमें सबसे पहला मेडिसीन है दोस्तों इसमें अलफा-अलफा क्यों मिला हुआ है मदाटिंचर मिला हुआ है दूस्तों दूसरी मेडिसीन है इसमें एभेनास सिटाइबा और तिसरी मेडिसीन है इसमें जिंसिंग मिला हुआ है शिनकोना मिला हुआ है हाइड्रेस्टिस क्यूं मिला हुआ है काली फोस और इसमें काली मियूर भी मिला हुआ है फिरम फोश मिला हुआ है तो दोस्तों यह दवा हिमियोपैथी की सबसे वेस्ट टॉनिक है और यहां टॉनिक माल्ट में आता है यह गाडा होता है और इसकी स्वाद जो है वहार चॉकलिट जो होता है उस चॉकलिट की स्वाद का होता है दोस्तों यह टॉनिक अगर आप पुराने किसी विमारी से सफर करके आये हैं आपको बहुत जादा भीकनेस महसूस हो रहा हैं कमजोरी फिल कर रहे हैं भूख नहीं लगता है एसी डीटी है या जोरो में अगर आपको दर्द है रिमिटीश का सिकार है या नर्वस सिस्टम तंत्र का तंत्र सुचारू रूप से कार्द नहीं करते हैं तो इन तमाम रूगो के बाद या सारी रिक्रूप से अगर बच्चे अगर आपका डेवलमेंट नहीं करते हैं उनका सरीर इंप्रूब नहीं कर रहा है तो इन तमाम लक्षन में हेमियोपैथिक की यह अलफा-लफा मल्ट टॉनिक बहुत ही फायदेवंद है दोस्तों यह मेडिसीन आपक डेवल में कि बहुत ही अच्छी कंपनी है और बहुत अच्छी इसका वर्क है इस का प्रेयोग हम काफी लंबे समय से अपनी प्रेवलम में अपने पीसलिक्राय को के रिक्सेंट करता हूं देता हूं और आपकि अच्छा है है दोस्टों इसके बाद दूसरी है Лब है आप माल्ट में है यह गाढ़ा होता है और यह टॉनिक जो होता है यह अल्फा यह लेकिन यह पदला होता और यह टॉनिक इसमें भी अपको लगवक पुही सारी क्षारी मेडिसीन मिली हुए होती है इसमें भी अलफा लफा कियो है इवैना सिताइवा है जेंसिंग क्यों है कि उसके बाद आपको वज्येस्टिस मिला हुआ है कालीफॉस कार्लीमिवर यह सारे के सारे इसमें भी मिला हुआ यह good पुजिशन दोनों मेडिसीन का सेम है लेकिन अंतर इतना है कि यह गाड़ा में होता है और यह सारे 400 यानि 450 ग्राम में आता है और इसको जो है आपको प्लेन आता है लिक्विड में आता है पतला आता है इसकी आपको छोटा फाइल सो एमिल से लेकर के सारे 400 इमिल तक की इसका भी फाइल आता है दोस्तों ति दोनों मेडिसीन दोनों टॉनिक हेमियोपैथि की वेस्ट टॉनिक बहुत ही अच्छा कार्ज करती है अगर भूक नहीं लग रहा है ऐसी डीटी होता है तिन तमाम आपको बीमारी में अब यह टौनिक फायदे बंद होते हैं तो अगला टॉनिक है वह ए आपको मौल्टो टेक्स तो यह मौल्टो टेक्स जैसा कि आपने देखा देख रहे हैं कि फीगर में आपको कही परकार के fruits इसमें दिया गया है तो दोस्तों जब आपके शरीर में किसी metabolism किसी भी परकार के विन परकार के जैसे अगर vitamins की कमी हो जाता है या आप सही से समय पर खाना नहीं लेते हैं आपका डैट सुचार रूप से नहीं मिल पाता है पुसकतत्व की कमी है जो महिलाएं हैं खास करके जो गरवती महिलाएं हैं उनके लिए इन सारे या कोई समय से किसी भीमारी से गरह सित है बहुत जादा कमजोरी फिल करते हैं चलने कि उन में सक्ति नहीं होता है तो इन सारे कार बहुत से होने बहुत कोई वाले कमजोरी या आम तोर पर बच्चे है आपके बचचे का प्रूग्रेस अच्छा से नहीं हो रहा है और खाते नहीं उन्का रूच्वजन पर रूच्वी नहीं रहता है तो इस सारे के सारी लख्षन में इस दवा का बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है तो यह दवा भी आपको सारे चार सौ जी में आता है और यहां पुरुशुत्तम कंपनी का दवा है और यह भी आपको मल्टो टेक्स जो होता है यह भी आपको जिस तरह माल्ड जो है अलफा माल्ड उसी तरह कार प्रकार यह गाढ़ा में आता है यह आपको कंप्लीट हिल्थ टॉनिक है और यह अपने परिवार बच्चे बूढ़े सब के लिए बहुत ही उपयोगी है दोस्तों अगली जो टॉनिक है वह आपको फिरम सिप यह शिरप में आता है दोस्तों इसमें भी आपको कई मेडिसिन मिला हुआ है इसमें मुकरूप है मिला हुआ है और मिला वा इस सारे के सारे दोस्तों इसमें मेडिसीन मिला हुआ है खास करके जो फिरम फॉस देख रहे हैं तो फिरम फॉस जिसको सरीर में रक्त की कमी है जिसके सरी में हिमोगलोविन कम है उनमें यह दवा बहुत ही ज्यादा फायदे मंद होते यानि रक्त बर्धक यह तौनिक है तो इसमें अगर आपको लिवर की शमस्या गएस बनता है सीडी टी होता है चुकिbelt सिंकोना मिला वह हुआ ऊसमें भी आपको बहुत फायदें होते अगर आपको नियुक्राइन मैसॉस होता है तो उसमें कालिफोस अच्छा बर्द Кरता है तो इस परकार फेरम शिप याद रखेंगे फेरम सिप शिरफ यह शिरफ भी आपको एक सो पंद्रह एमिल से ले करके और सारे 400 एमिल तक की इसकी बोतले आते हैं इस तबाक को आपको बच्चे को एक धकन तीन बार लेना है और जो एडल्ट है व्यास्क है उनको दो धकन तीन बार लेना है दोस्तों इन सारे मेडिसीन की जो डोज है मैंने डोज आप लोग उसमें नहीं बता है इनमें सभी जितने भी टॉनिक है सभी टॉनिक की जो डोज है जो मात्रा है बच्चे को एक चम्मच देंगे और जो ब्यास कोंगे 12 साल से इभब के हैं तो मुझे उमीद है कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा तो यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लेज मेरे इसको आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें शेयर करें लाइक करें और विल बटन पर को दबाएं और दोस्तों अगर कोई भी तरह किसी भी तरह कि आप आपको सारीरिक स्वास्संबंद सिकायत है आपको किसी बीमारी से लंबे समय से अगर प्रैसान है तो आप हमसे सलहा ले सकते हैं कॉमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं तो याद रखेगा तब तक के लिए धन्यवाद